हेलो ट्रेडर्स, काफ़ी दिन से आप पूछ रहे थे कि धन में हम CPR को किस तरह प्लॉट कर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैंने पूरी सेटिंग्स बता दी हैं, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले आपको धन में लॉगिन करना है। आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं T V dot Dhan dot को मैंने लॉगिन कर लिया है। और अब हम सबसे पहले जाएंगे इंडिकेटर्स में और यहाँ पे जाके टाइप करेंगे CPR। आपको यहाँ पे चार तरह के पिवट दिखाई देंगे, CPR with pivot level daily, monthly, weekly and tomorrow. हम इंट्राडे में CPR with pivot level daily को यूज़ करते हैं। इसके साथ मैं personally CPR with pivot level monthly का सेंट्रल पिवट और वीकली का भी सेंट्रल पिवट यूज़ करता हूं, जिसको मैं यहां पर प्लॉट कर लूँगा। CPR with pivot level daily की सेटिंग्स में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी पसंद के कलर्स चूज़ करना है कि कौन सा पिवट किस कलर का हो सकता है। जैसा कि सेंट्रल पिवट को मैं ब्लैक कलर का पसंद करता हूँ और इसकी थिकनेस मैं थोड़ी सी कम रखता हूँ। इसके बाद बॉटम पिवट को मैं ब्लू रखता हूँ, इसकी थिकनेस भी ब्लैक की तरह ही रहेगी, और टॉप पिवट को भी मैं ब्लू रखता हूँ। ये मेरे डेली पिवट्स हो जाते हैं। इसके साथ CPR के साथ S1 और R1 इनको भी मैं कलर करता हूँ, इनको सबको हम सेलेक्ट कर लेंगे। मैं डेली S4 और R4 तक जाता हूँ और इसमें S1 में मैं ऑरेंज कलर के पिवट्स रखता हूँ, इनकी थिकनेस मैं सबसे कम रखता हूँ। आपको कोई भी कलर यूज़ करना है आप यूज़ कर सकते हैं, कोई भी थिकनेस यूज़ करनी है आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैं वो सेटिंग बता रहा हूँ जो मैं पर्सनली यूज़ करना पसंद करता हूँ। उसके बाद अगर आपको राइट साइड पर यहाँ पर पिवट के प्राइस भी चाहिए तो ठीक है, नहीं चाहिए तो आप यहाँ पर इन दो लाइंस को अनटिक कर सकते हैं। आपके राइट साइड पर देखेंगे पिवट्स के प्राइस हट गए हैं। इसके अलावा आपको विजिबिलिटी वगैरह में कुछ नहीं करना है, आप यहाँ से ओके कर देंगे। आपका डेली CPR प्लॉट हो गया है। अब मैं वीकली और मंथली CPR में भी प्लॉटिंग कर लेता हूँ। वीकली CPR में मैं सिर्फ वीकली का सेंट्रल पिवट लेता हूँ, इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं लेता हूँ, तो मैं सबको अनटिक कर दूंगा। अगर आप कुछ करना चाह रहे हैं, वीकली R1 R2 भी चाहिए तो आप यहाँ से डेली CPR की तरह ट्रिक कर सकते हैं। मैंने वीकली सेंट्रल पिवट मैं मरून कलर का रखता हूँ और इसकी थिकनेस भी सबसे थिन रहती है, और इसके अलावा मैं कुछ भी टिक नहीं करता हूँ और इसको मैं ओके कर दूंगा। इसके साथ मंथली पिवट भी मैं उसी तरह से सिर्फ सेंट्रल पिवट रखूँगा। इसकी मेरी मंथली पिवट की थिकनेस भी सबसे थिन रहती है और ये मैं ग्रीन कलर का रखना पसंद करता हूँ।
और इसके साथ भी मैं कुछ भी टिक नहीं रखता हूँ, सब मैं अनटिक कर देता हूँ। आपको अगर यूज़ करना है तो आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। इसको भी हम ओके कर देंगे और आप देखेंगे कि अब हमारा CPR पूरी तरह से प्लॉट हो गया है। मैं पर्सनली अपने CPR के साथ साथ दो EMAs भी रखना पसंद करता हूँ। उसके लिए मैं सर्च करूँगा EMA। तो धन में यहाँ पर एक EMA क्रॉस का आपको ऑप्शन मिलेगा, आप इसको प्लॉट कर सकते हैं। इसमें आप दो EMA एक साथ प्लॉट कर सकते हैं। EMA क्रॉस की सेटिंग में आप जाएंगे तो इनपुट्स में आपको जिस भी तरह के EMAs की सेटिंग चाहिए आप रख सकते हैं। जैसे मैं 8 और उसके साथ 20 EMA को पसंद करता हूँ और स्टाइल में मेरा 8 EMA रेड कलर का होता है और 20 EMA ब्लू कलर का होता है। क्रॉसेस को मैं अनटिक कर दूंगा। क्रॉसेस का काम होता है, आप देखेंगे जहां पर भी EMA में क्रॉसओवर हो रहा है ये वहां पे एक प्लस बन के आ जाता है। मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं इसको अनटिक कर दूंगा। प्लस EMAs जिस भी लेवल पर हैं वो अगर आप चाहते हैं कि चार्ट पर यहाँ साइड में लिख के आए तो यहाँ पे इन दो टिक्स को आप ऑन रहने दें, नहीं तो मैं इसको अनटिक रखता हूँ। और इस तरह से मेरा पूरा CPR जो सेटिंग मेरी है पर्सनली मेरे स्क्रीन पर वो प्लॉट हो जाती है। इसमें कलर्स में आप अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं। तो आई होप इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। एंड अगर आपको धन में अकाउंट ओपन करना हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने धन का लिंक भी दे दिया है, वहाँ से आप धन में भी अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग फ्री है।